फ्रेंड्स, जय भारत। ये जो हम new inverter su-kam कंपनी का inverter हमने पहले से खोल कर रख दिया है। ये इसका मॉडल देख सकते हैं, सार्क वन थाउजेंड फिफ्टी। ये बैटरी है लिवगार्ड का वन हंड्रेड फिफ्टी ए एच का और सिक्स मंथ की वारंटी है। हमने ये बैटरी अभी खोल रहे हैं। देखो बैटरी के अंदर क्या क्या मिलता है। ये एक वारंटी कार्ड है, ये जेल है जो टर्मिनल में लगेगा, और ये इंडिकेटर लेवल और ये नॉट दो टाइट करने के लिए। बैटरी को हमने निकाल लिया है दो लोग, और प्लास के सहायता से ये प्लग को आपको आउट कर लेना है। ये संभाल कर रखना है, ये सेट गिर सकता है। फिर आपको ये लेवल इंडिकेटर सेट कर लेना है। ये अच्छे से आपको सेट करना है ध्यान से, नहीं तो ये ऊपर का कांच टूट भी सकता है। देखो हमारा इंडिकेटर भी सेटिंग हो गया है। इसका देखो लेवल अभी फुल, इसके अंदर डिस्टिल वाटर है। ये जब नीचे आएगा तो आपको पानी डालना होगा। यह अभी फुल है। देखो ये inverter का पीछे साइड सोलह एम्पर सॉकेट आउट करने के लिए, और ये फ्यूज सॉरी रीसेट बटन, ये हमारा फैन कूलिंग करने के लिए, और ये दो wire प्लस और माइनस बैटरी को कनेक्ट करने के लिए, और ये मेन wire प्लगिंग करने के लिए, और उसके साथ एक फ्यूज और ये फ्यूज। और ये दो बटन आपको ध्यान से देखना है। ये देखो ये यूपीएस, ये डब्ल्यू यूपीएस। ये यूपीएस मतलब जो आप कंप्यूटर लगा है तो यूपीएस मोड, यहाँ पे कंप्यूटर लगने वाला है तो यूपीएस, नहीं तो इको मोड। और ये बैटरी के लिए एल ए और ये S M P tubular battery, हमारा ट्यूबलर बैटरी है इसलिए हमने ट्यूबलर को सिलेक्ट किया है। आपका बैटरी के हिसाब से आप सिलेक्ट भी कर सकते हैं। ये माइनस और ये प्लस सिंबल देखकर आपको बैटरी को कनेक्ट करना है। ये कलर देखकर प्लस wire और माइनस wire not को अच्छे से कनेक्ट करना है। उल्टा कनेक्शन करेंगे तो ये inverter का पीसीबी जल भी सकता है। स्पैनर के मदद से ये अच्छे से टाइट करना है। देखो ये स्पार्क थोड़ा सा आएगा, कोई डरना नहीं है। टाइट करने के बाद ये जेल आपको अच्छे से लगा लेना है। ये जेल लगाने से ये ऊपर से कार्बन नहीं आता है और बैटरी ज़्यादा टाइम तक चलता है। देखो ये कैप हमने लगा दिया है, बैटरी हमारा कनेक्ट हो गया है। अभी हम क्या करेंगे, देखो यहाँ से inverter wire डाला नहीं था इसलिए हमने एज पर customer demand ये रूम के लिए ही हमने inverter सेटिंग किया है। customer ने बोला है कि ये एक ही रूम में हमारा inverter चाहिए, तो ये फाइव मॉडलर का बोर्ड था और यहाँ से टू पॉइंट फाइव का wire आया था। तो हमने क्या किया, एक सॉकेट को डायरेक्ट कर दिया है जो चार्जिंग करने के लिए, और एक सॉकेट को inverter में कनेक्ट कर दिया है, और एक वन पॉइंट फाइव wire ये बोर्ड से और बोर्ड को निकाल लिया है। यहाँ से देखो न्यूट्रल, ये ये प्लग से ये प्लग को सॉकेट में कनेक्ट है और ये हमारा 1.5 wire के inverter wire रेड जो एक थ्री पिन टॉप के साथ कनेक्ट है, जो inverter पीछे साइड में लगेगा। और ये wire ठोक ऊपर से ठोक के हमने लिया है क्योंकि ये किराए का घर है। अब ये चला जाएगा तो ये निकल कर ले जाएंगे। और ये हमारा बारह मॉडल के बोर्ड के पास आ गए। customer बोला कि हमको ये सभी पॉइंट में inverter चाहिए, तो हमने ये मेन लाइन को निकाल लिया है और उसकी जगह पर ये inverter को लगा दिया है। कोई चेंजेस नहीं किया है। customer के हिसाब से आप जितना पॉइंट भी देना चाहते हो उसी तरीके से कनेक्ट कर सकते हो। और customer से बात करके जब भी आप wiring करते हो तो inverter wire ज़रूर डलवाना है, नहीं तो इस तरीके से आपको दिक्कत भी हो सकता है बाद में। देखो हमारा कनेक्ट हो गया है। ये प्लग इन करने से पहले आपको ये थ्री पिन टॉप को राइट साइड में चेक करना है। करंट तो रिवर्स नहीं आ रहा है, फिर से आपको चेक करना पड़ेगा। अभी हमारा केस में सही है तो हम प्लग इन कर दिया है। और हमारा अभी ये राइट साइड में चेक कर रहे हैं कंफर्म करने के लिए कौन सा चार्जिंग प्लग है, और हम inverter का प्लग इनपुट कर दिया है। देखो inverter कनेक्ट करने के बाद ये हमारा लाइट जल गया है और inverter डिस्प्ले में क्या दिखा रहा है, ये मेन ऑन दिखा रहा है और चार्जिंग दिखा रहा है। मेन इस inverter अभी ऑन नहीं है, यानी कि करंट जाने के बाद ये नहीं चलेगा। देखो हम inverter ऑन कर दिया है तो ये यूपीएस मोड में अभी आ गया है। चलो चेक करते हैं लाइन जाने के बाद ये चलेगा या नहीं। चलो मेन एमसी बस के पास हम अभी आ गए और सभी एमसी को गिरा दिए हैं। देखो हमारा inverter अभी चालू हो गया है। ये डिस्प्ले में inverter ऑन सिंबल आ गया है। इस तरीके से ये कनेक्ट सही हमारा चेकिंग भी हो गया है। अभी हम मेन ऑन कर दिए, देखो मेन और चार्जिंग दिखा रहे। इसी तरीके से आप भी inverterconnection कर सकते हैं। हमारे साथ जुड़े रहे इस तरीके के वीडियो पाने के लिए। जय भारत।